हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मसाला दाल की बड़ी किस तरीके से बनाई जाती हैं। तो बहुत ही टेस्टी लगती है इसकी सब्ज़ी। तो मेरी मम्मी किस तरीके से बनाती हैं तो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और वो भी इसकी ख़ास बात है कि सिलबट्टे पे पीस कर बनाई जा रही हैं, बहुत ही बढ़िया बनती हैं। आपसे प्यारी रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा फ्रेंड्स। और मेरी मम्मी की ये दाल बढ़िया बनाने की रेसिपी अच्छी लगे ना तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। तो उन्होंने सारी दाल सिलबट्टे पे पीस कर ही तैयार करी है सुबह चार बजे उठकर। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो शाम को दाल भिगो दी है, मूंग की, उड़द की, चना की, और ये सारी दालें डाल दी हैं। तो रात भर डली रहेंगी। तो मम्मी ने अंदाजे से सारी मतलब दाल ली है, ढाई किलो ली है मूंग की, उड़द की एक किलो, आधा किलो चने की। तो इसमें दही बड़े भी बनेंगे मूंग दाल की, और मंगोड़े के लिए भी निकाली जाएगी। तो इसलिए तो आप अपने अंदाजे से दाल यहाँ पर डाल सकते हैं। तो प्योर मूंग की दाल की भी बना सकते हैं, लेकिन थोड़ी थोड़ी उड़द और चने की दाल डाल लें तो उसमें लस आ जाती, तो बहुत ही बढ़िया बढ़िया बनकर तैयार होती हैं। तो दाल फुला दी है तो रात भर फूलने देंगे, तो रात को भी पीस के रख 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 सकते हैं। तो मम्मी यहाँ पर उठ गई हैं साढ़े चार बजे। हाँ देखिए मम्मी की दाल धुलनी शुरू हो गई है, तो इनके छिलके निकालने पड़ते हैं, तो मसल के इसको धुलना है और मम्मी इसको सिलबट्टे पे पीसेंगी। तो किस तरीके से सिलबट्टे पे पीसी जाती है दाल को, वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो मम्मी यहाँ पर देखिए रेडी हो गई है,
तो दाल धुल के रख दी थी। तो ये सब काम जल्दी से सुबह उठ के करने ही पड़ते हैं।
तो अब तैयार हो गई हैं, तो दाल पीस रही हैं, देखिए सारी रखी है। तो दाल को इस तरीके से पीछे रख लिया जाता है, थोड़ी थोड़ी दाल को देखिए आगे करके इस तरीके से बटने को चलाया जाता है, जो बट्टा होता है ना, जिससे ये देखिए दाल पीसी जा रही है, और सिल पर दाल रखी जाती है और बस इस तरीके से चलाते रहो। तो पहले देखिए ना गांव में इसी तरीके से सिल पर दाल पीस कर मंगोड़े बनाते थे, बढ़िया बनाते, अब भी बनाते हैं। बहुत जगह मिक्सी का साधन हो गया है तो लोग नहीं बनाते हैं। तो मम्मी तो मेरी अब भी जो मंगोड़े हैं ना, दाल मंगोड़े के लिए दाल जो पीसती हैं ना, तो सिलबट्टे पर ही पीस के बनाती हैं, उसके मंगोड़े खा लो मज़ा आ जाते हैं। वैसे मेरे चैनल पर हैं कि सिलबट्टे पे पीस कर किस तरीके से मंगोड़े बनाए, वो भी मिट्टी की कढ़ाई में मैंने बनाए हुए हैं, तो रेसिपी देख सकते हैं आप, चैनल पर है, बहुत पुराना, एक साल पुराना वीडियो है, आप देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से पीसी जाती है, थोड़ी थोड़ी आगे आ जाती है, अपने आप आगे आती रहती है। और देखिए थोड़ी मोटी लगे तो फिर उसको पीस देना है। और नीचे मम्मी ने भगोना रख लिया है, तो इसी में गिरती जाएगी, कोई झंझट नहीं है, बड़े आसानी से पिस जाती है। तो मम्मी यहाँ पे बना रही थी मसाला वाली बड़ी तो मैंने कहा आपके साथ शेयर करती हूँ। तो पूरी दाल देखी पिस गई है इसी तरीके से। तो अब मम्मी इसमें डाल रही हैं लाल मिर्च का पाउडर, घर की पिसी हुई है, और इसमें डाल रही हैं धनिया पाउडर, इसमें गरम मसाला भी है थोड़ा, तो आप अलग से भी डाल सकते हैं, बस थोड़ा सा डालें, ज़्यादा ना डालें गरम मसाला। और इसमें हींग ज़रूर डालें, मेन बात है। और इसमें आप अदरक को भी पीस कर डालें। तो मैंने बाद में डाला था तो वो स्किप हो गया, बाद में जब छत पे लगाई थी ना तब डाली थी इसमें। और बढ़िया से सभी को मिक्स कर लेना है। तो ये देखिए बन गया है मसाला बढ़िया लगने के लिए दाल का। और थोड़े कटोरे भी ले लिए हैं, इसमें रख कर लगाई जाएंगी। तो आ गए हैं यहाँ पर छत पर। तो यहाँ पर खटोले पे एक चुन्नी बिछा ली है, कोई भी आप साफ़ सुथरा चद्दर हो, पतली चुन्नी है, साड़ी है, कुछ भी बिछाकर उस पर लगा लीजिए। तो डायरेक्ट चारपाई पे लगानी भी नहीं क्योंकि इसमें चिपक जाएगी और चारपाई गंदी भी रहती है, धूल वगैरह आ जाती है। तो इस तरीके से आप लगा लीजिए, छोटी बड़ी कैसी भी इस तरीके से ये दाल की बड़ी लगानी है। तो कहीं कहीं बड़ी लगाई जाती हैं, कहीं कहीं थोड़ी छोटी लगाई जाती हैं, सूख कर तो छोटी हो जाती हैं। और ये बढ़िया ना एक बार आप लगा लीजिए और पूरे साल स्टोर करके रख लीजिए। तो इसकी सब्जी बनाइए, आलू मिथौरी की सब्जी है। तो मम्मी यहाँ पर लगा रही थी, तो मम्मी की मैं वीडियो शूट कर रही थी, तो मैं भी लगवा रही थी। तो मैंने कहा इतना वीडियो बना लेती हूँ फिर लगवाती हूँ। और पापा जी आन्या को देख रहे हैं। तो मेरे
मेरा सेकंड चैनल है ना,
उस पर भी ये रेसिपी आ चुकी है, मैंने कहा इस पर भी मैं डालती हूँ आपको ये रेसिपी किस तरीके से मम्मी लगाती हैं। देखिए मम्मी जी ने इतनी लगा ली, मम्मी खटोले पे लगा रही थी और, और मैं और आंटी जी इधर लगा रही थी। तो बहुत ही जल्दी जैसे लग जाती हैं, तो एक से दो लोग हों तो बहुत जल्दी लगकर तैयार हो जाती हैं। तो इस तरीके से लगा सकते हैं थोड़ी थोड़ी दूरी पर, तो जल्दी सूख जाती हैं। और इसको आप जैसे कोई भी सब्ज़ी आलू की बना रहे हैं और ऐसे भी ये बड़ियों की सब्ज़ी बना सकते हैं, तहरी बना रहे हैं उसमें डाल सकते हैं। और इसकी जो मिथौरी की कड़ी है ना बहुत ही टेस्टी लगती है। तो जो ये मसाला बड़ी यानी कि दाल की बड़ी है ना, तो मेरे यहाँ इसको मिथौरी बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है कमेंट में ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स लिख कर। तो हमारे यूपी में तो इसको मिथौरी बोला जाता है और कहीं कहीं बड़ी भी बोला जाता है, दोनों बोला जाता है। तो ये देखिए लग चुकी हैं, बस ज़रा सी बची थी तो मम्मी ने वो भी लगा दी हैं। तो दोनों चारपाई पर हो गई हैं उतनी दाल से, दो ढाई किलो की मतलब दाल लगभग हो गई होगी मिथौरी। उसमें मंगोड़े के लिए भी निकल गई है और दही बड़े के लिए। आप अपने अनुसार इसमें लगा सकते हैं, मसाला भी डाल सकते हैं। और ये देखिए मैं सूखने के बाद भी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए तीन से चार घंटे बाद ये छुट जाती हैं, तो इनको छुटाना है और उसके बाद देखिए सूखने देना।
बढ़िया, ये देखिए बढ़िया, ये देखिए आप देख ही सकते।
कितनी कड़क आवाज़ आ रही है, तो आप सुन ही सकते हैं।
तो इनको अच्छे से सुखा लेना है, एक दिन ना सूखें तो दूसरे दिन सुखा कर स्टोर कर लीजिए। जब भी आपका मन हो, कोई भी सब्जी से ऊब गए हों तो इस सब्जी को बनाकर खाइए, मज़ा ही आ जाएगा। और किसी भी सब्जी में आप डाल देंगे, कोई भी सब्जी बना रहे हैं जैसे आलू गोभी की, आलू बंद गोभी की, आलू बैगन की, तो उसमें थोड़ी सी ये बड़ी डाल दीजिए और फिर उसकी सब्जी खाइए, मज़ा आ जाएगा खा के। तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। I hope आपको मेरी मम्मी की तरीके से ये लगाई गई बड़ियों की रेसिपी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाइएगा, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तो विलेज रेसिपी थी तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा।